Hello dear friends, तो आज के earrings बनाने के लिए मैंने प्लास्टिक शीट का एक पीस लिया है और बी सेवन थाउजेंड ग्लू का यूज़ करूँगी और दो आई पिंस ले रही हूँ मैं जिनका यूज़ इन earrings में होने वाला है। तो शीट के ऊपर हमें ग्लू को अप्लाई करना है और अपनी आई पिन को पेस्ट कर देना है। और इसी तरह अब दूसरी साइड भी हमें ग्लू के साथ आई पिन को पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे मैंने ट्रायंगल शेप दी है और जो लूप है नीचे की ओर है आई पिन का। और अब इस ट्रायंगल के बीच में ग्लू फिल कर देनी है इस तरह से। और अब मैं ट्रायंगल शेप के ही पेस्टेबल कुंदन ले रही हूँ और इन्हें हमें बीच में फिल कर देना है इस तरह से आई पिन्स के बीच में। तो टोटल फोर कुंदन हैं जिन्हें यहाँ पे मैं पेस्ट करूँगी। तो हमारे चारों कुंदन्स जो हैं वो पेस्ट हो चुके हैं। और अब इन कुंदन्स के नीचे पेस्ट करने के लिए मैंने आई शेप के कुंदन लिए हैं। तो इन आई शेप के कुंदन को हमें नीचे पेस्ट कर देना है। और टोटल फाइव कुंदन हैं ये आई शेप वाले जिन्हें मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूँगी। और अगर आपके पास इन शेप्स के कुंदन नहीं है तो आप किसी अदर शेप के कुंदन्स के साथ भी इस डिज़ाइन को ट्राई कर सकते हो। और अब यहाँ पे मैंने लिया है पर्ल वाला स्टोन चेन जिसे मैं यहाँ पे पेस्ट करने वाली हूँ। तो दोनों साइड पे मैंने ग्लू अप्लाई कर लिया है और अब यहाँ पे मैं पर्ल चेन जो है पेस्ट कर दूँगी दोनों साइड्स पे। तो एक्स्ट्रा चेन को कट करेंगे और जो एक्स्ट्रा प्लास्टिक शीट है उसे भी हमें रिमूव कर लेना है। तो इसे रिमूव करने के बाद मैं ले रही हूँ दो हाफ कट की हुई आई पिंस। तो इनका यूज़ होगा लूप बनाने में। तो दो लूप ऑलरेडी हमारे डिज़ाइन में हैं जो हमने आई पिंस यूज़ की थी। और इन दो हाफ कट की हुई आई पिंस को मैं बीच में ही कुंदन्स के बीच में पेस्ट कर रही हूँ जो कि नज़र नहीं आएंगी। हमें इस तरह से पेस्ट करना है। तो अब टोटल चार लूप हैं हमारे डिज़ाइन में। तो ये हमारे हैंगिंग्स हैं जहाँ पे हम कुछ भी हैंग कर सकते हैं, चेन्स या बीड्स जो भी आप चाहो। तो यहाँ पे मैं टैबलेट बीड्स ले रही हूँ हैंग करने के लिए। आप चाहो तो पर्ल बीड का भी यूज़ कर सकते हो। अब हमें हेड पिन में अपने बीड को डालना है और इसे फोल्ड करना है और हमारे डिज़ाइन का जो लूप है, जो हमने लूप बनाए हैं, उनमें इन्हें हैंग करना है और प्लायर के साथ हमें इसे क्लोज़ कर देना है इस तरह से। तो इसी तरह बाकी के बीड भी हमें, यानी कि चारों लूप्स में हमें एक एक बीड को अटैच कर देना है प्लायर के साथ। तो चारों बीड्स जो हैं हमारे हैंग हो चुके हैं। और अब चलते हैं बैक साइड की ओर। और बैक साइड में मैं बी सेवन थाउजेंड ग्लू को अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ और यहाँ पे स्टड को पेस्ट कर देना है।
और उसके बाद वाइट कैनवस शीट का ही एक पीस यहाँ पे मैं ले रही हूँ ताकि बैक में कुछ नज़र ना आए। उसमें होल करते हुए हमें यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो देखिए हमारा जो डिज़ाइन का बैक साइड है वो कवर हो चुका है। आप चाहो तो इसे गोल्डन कलर से पेंट भी कर सकते हो बैक साइड से। तो देखिए इयररिंग्स हमारे बनके तैयार हो चुके हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का न्यू डिज़ाइन पसंद आएगा kundan earrings का। ऐसे ही new new jewellery making ideas के लिए मेरे चैनल अंजू ज्वेलरी क्लासेस को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं इसी तरह के न्यू और स्टाइलिश ज्वेलरी मेकिंग आइडियाज़ आपके लिए लाती रहती हूँ।